नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pradeep Kumar Bangde. आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है जिस कार्यक्रम का नाम है आपकी फरमाइश। दोस्तों, आपकी फरमाइश में आज मैं आपकी एक फरमाइश पूरी करूंगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि kakdi की खेती किस तरह से करें और किस तरह से इससे ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लें। तो दोस्तों, kakdi बहुत ही बढ़िया फल है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसको खाओ तो शरीर के में जो पानी की कमी होती है वो जो है पूरी हो जाती है। तो आइए दोस्तों, इसके बारे में मैं आपको कुछ जानकारी दे दूं। बीज का समय, कब बीज लगाएं? इसकी बीज का समय फरवरी से मार्च तक है, परंतु अगेती फसल लेने के लिए पॉलीथीन की थैली में बीज की जनवरी के महीने में बिजाई की जा सकती है। पौधा सहित इन थैलियों को ज़मीन में गाड़ दें। बीज की मात्रा एक एकड़ भूमि में तर kakdi बोने के लिए एक किलोग्राम बीज की आवश्यकता पड़ती है। कैसे पौधा तैयार करें? तर kakdi को लगभग सभी प्रकार की भूमि में उगाया जा सकता है। हाँ दोस्तों, आप इसको कहीं भी लगा दीजिए, सब जगह लग जाती है, लेकिन इसके लिए दोमट भूमि सबसे उपयुक्त होती है जिसमें जल निकासी की सुविधा अच्छी हो। भूमि की तैयारी के समय गोबर की खाद मिलाएं। वह खेत की तीन से चार बार जुताई करके सुहागा लगाएं। बिजाई की विधि किस तरह से उसको लगाएं? तर kakdi की बिजाई दो मिली टू एम चौड़ी क्यारियों में नाली के किनारे पे करनी चाहिए। पौधे से पौधे का अंतर साठ सेंटीमीटर रखें। एक स्थान पर दो से तीन बीज ही बोएं। बाद में एक स्थान पर एक ही पौधा रहने दें, जो स्वस्थ पौधा हो उसे रखें, बाकी अलग कर दें। या फिर अगर सारे पौधे स्वस्थ हैं तो स्वस्थ पौधे को निकाल कर कहीं और ट्रांसफ़र कर दें। कैसी खाद डालें, क्या खाद डालें, वो भी बता देता हूँ। गोबर की खाद जो है हमें छः टन चाहिए और नाइट्रोजन जो है बीस किलो चाहिए, फास्फोरस जो है वो दस किलो चाहिए और पोटास दस किलो चाहिए। बिजाई के समय फास्फोरस व पोटास की सही मात्रा तथा नाइट्रोजन की आधी मात्रा डालें। हाँ दोस्तों, बिजाई के समय जो है आपको फास्फोरस और पोटास की सभी मात्रा को मिलाना है और नाइट्रोजन की आधी मात्रा मिलाना है। शेष नाइट्रोजन को बाद में फसल में देना है, खड़ी फसल जब रहे तब देना है। फलों की तोड़ाई, नरम व चिकने फलों को प्रातः अथवा शाम के समय तोड़ लिया जाता है। तोड़ने के समय फलों की लंबाई तकरीबन 15 से 30 सेंटीमीटर होना चाहिए। अगेती फसल में अच्छे दाम प्राप्त करने के लिए फलों को कुछ पहले तोड़ लेना चाहिए, जबकि पछेती फसल के फल कुछ देर में तोड़े जाते हैं। दोस्तों, kakdi की खेती जब भी करें तो भूमि परीक्षण अवश्य कराएँ। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि भूमि परीक्षण नज़दीक के कृषि संस्थान में जाकर करवाएँ और बहुत सारी जगह मुफ्त में होता है। तो और उनसे बताएं कि भाई इसमें मैं जो है अपना जो है kakdi की खेती करना चाहता हूँ, क्या कमी है क्या नहीं है, वो आपको वहाँ वैज्ञानिक बैठे रहते हैं, वो आपको बराबर सलाह देंगे। तो आप जो है सबसे पहले भूमि का परीक्षण अवश्य करवा लें, जिससे आपको जो ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन मिले, ज़्यादा से ज़्यादा आप पैसा कमाएं। तो दोस्तों की kakdi की खेती से संबंधित ये जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने मित्र Pradeep Kumar Bangde को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।